आज दोस्तों ने पोगराम नाया है और वहां पर खाना पीना भी होगा और आम बाइक का सफर करेंगे कि वहां पर गाड़ी नहीं जाती है इसलिए सुबह सुबह ने करें और तकरीपन आठ बजे करीब हम गतर चौक पहुंचेंगे और फिर वहां से आगे रुवानगी होगी पाकी दोस्तों के साथ आज हम जनाब जा रहे हैं इंटिला जोगिया अडवकेट अकब शजादवान है मेरे साथ और कुछ इनके वकलादोस्त हैं जो आगे हमारे साथ जाइन करेंगे डुमेली से तो अब हम घर से निकने वाले हैं ताइम हमारे पास हुगा है अभी जी शे बज़ कर आठ मिनट इन्शाला हम आठ बचे तकरीबन गतर चौक होंगे जो डुमेली से तोड़ा सागए है यहाँ वैसे तो हम हमेशा जीटी रोड से सफर करते हैं लेकिन इस बार हम जो सफर है हमारा वो लिंक रोड के तरी होगा क्यूंके हमने एद का सफर है और जो रुतास वाला रोड है एक वड़ा से लुपर रस्ता है और दूतरा यह है कि आगे रस्ता खराब है काड़िया निचादी इसकी हमने लोड बचाइकर पर जा रहे हैं और आपका रस्ता आपने गवह पिंट से उते हुए बिदर से आगे सुग्याल कर जा रहे हैं आगे वहां से आएका निचे गा पाड करास करके आम नहीं आगे जाना है ला जोगियां के जाने अभी आम तर्थाल कराओं से आगे पहुंच चुके हैं और तर्थाल कराओं को करास करते हुए भी बड़ी दर्वेजा के जाना पाड रहे हैं नाजरीन इस वाकत हम डिमेली और जो चबड के पाड हैं उनके दरिम्यान में खड़े हैं हमने थोड़ा सा ब्रेक ली है क्यांके सफर काफी हो चुका है और हमने कहा थोड़ा सा सफर को रुपकर ठकान को दूर किया जाए इसलिए आपको पाडों का मनजर दिखा रहे हैं वहती हुबसरच मनजर है इस वाक पाडों का सुबा का टाइम है और सुबा के तकरीपन साथ बाच चुके हैं और आमने आगे पहुचने भी है यह देखें कितनी खुफुरत रोड है जबरदास नजारे वाजी वाजी वाशाला जी जबरदास आप जोने आगे वाँ पर ज कि तर दिए संसरा मिला जी टाइबाख का यह दो एकल दिए आप आप जोने अकड़ी में दो हएं अला कर आप साले का यह को यह कि अ जा आखेंगार एसामै का मैं एक यह जानर गजर रहाए जुना आप पहौडों के दर इंहां से पहुचर फॉसलाले का जा एक थैंग मध इसलाम अलेकम वालेकम सलाम अलेकम सलाम जिजनाब बहुत ही खतरनाक सफर है रोड भी टूटी हुई है इसलिए मेरे ख्याल में हमें कैमरा बंद करना पड़ेगा ताके सफर असानी के साथ कंपलीट हो सके और हम नीचे अराम से जा सके अचराण यह आफ एध्याब गत्र चोक पहुंच चुके हैं यहां से आगे गत्र की तरफ जाना है यह रोड जा रही है आगे गत्र आएगा तकरीबन है यह से साथ किलमीटर बढ़ गवाब 12 किलमीटर इस आगे आम ने जाना है तिला जोगीयां की जानिब यह हम गत्र चोप पुछ चुके हैं और इस वक्त यसरभ भी आ चुका है जिसके साथ हमने जाना है यह यसरभ प्रफ से हमारी पुगराम सेयाती पुगराम बना था यह यह सुर्भ साब है जने पुगराम बनाया था यह है अब हम काफला रवांद हुआ है कुछ लोग आगे कोँछ चुके हैं और रमब्य ने भी यहां से जाना है टिला जोगियां की जानब अब यह रास्ता आगे जा जायेगा टिला जोगियां की जानब यह दो एक नंगा यह गत्र चोक से पिछे मश्चद नजर आई मुझे मैंने देखा कि ये मस्जद फैसल मस्जद की तरह है मेरे ख्यार मैं तो इसे मिनी फैसल मस्जद बोलना चाहिए और बाकी तो इस मस्जद का पता नहीं क्या नाम है नाम नहीं लिखा हुआ इसका बाकी चलते हैं लेकिन इसका मनजर बड़ा प्यार है और नजर ऐसी आ रहे है जैसे किसी ने जो डिजाइन बनाया है फैसल मस्चद की कापी की है विरकल ऐसे इसके में आ रहे हैं जबरदास जी असलाम आलेकूम जी यह जाता है हम गतर चोग में मौजूद है और यह रोड जा रहा है बढगवा की तरफ बढगवा गिन स्टेशन और यह एक रोड जा रहा है बेट और पिला जूगियां की तरफ अक्रीबन आठ नो किलो मीटर आगी है हैं और यह हमारे बाई हैं और इसके बाद इसके बाद आपको एक नया विलॉग देंगे यह जनाब इदर गंदम को जनाब उंठों पे अपने मंजले मक्सूद तक पहुचाया जा रहा है यह हमारे आगे वागपड़ा हूं अलाभ खयर करें अलाभ खयर अलाभ खयर यह देखें तो पर उन्दम को जो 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 माशाला जो जनाब टिल्ला जोगियां थूँ स्टार्ट करना पर जर्नी पोच आए टिल्ला जर्नी दे तेम है नाल सारी जनाब हो जनाब यह पिछे आ रहे हैं अकस जबार साफ और साथ हैं नमदार असर आज इनके स्कैमने का मौइना होगा तो ता भी आए ता दमारे यसरब इसरार विर्दा साफ शेक सबीग साफ और पिछे मारे साथ हैं शमीर सारी टीम हमारे साथ है आज हम अपने कुलाडी अपने सांस लेके आएं अशाला जी जबरदस व्यू है और जवान जो है स्टैंड ठक चुके हैं आरा साब अपना क्या व्यू देने चाहेंगे मसवाका ने मसवाक जिसकी पुख लगा है मसवाक रगड़ सकना है यह बाकी मारी टीम के हमें बना जो हैं जनाब आसर साब और चोजरी असरब साब से पीछी हैं बाकी जवान पीछे आ रहे हैं और दो तीन जवान आगे जा रहे हैं इस परचे से हमें जनाब गड़ियां खड़ी कियें और गड़ियां खड़ी करके हम आगे हैं इस वक्त काफी टाप पर पहुंच चुके हैं जबर्दास्ति ए सारा सफर जनाबसां कटका है हैं यह अवाम सारी फिरने तो नहीं लिए अडवेंचरत आई यह थै जबर्दास्ति माशाला बीटी फिल्व्यू जबर्दास्ति जनाब जी तुसमें चड़काई हैं हाँ जी हाम जनाब तिला जगें के तकरीबन हाइट के मिडल में पहुंच चुके हैं दूसरे स्टेप पर इस वक्त हैं जिसको दूसरी चत्री भी बोल दी जाती है यहां पाराम जबान में और कितना जबर्दास मंदर यहां से नजर आ रहे हैं नीचे अबादी है गहों नीचे जो नजर आ रहे हैं इस वक्त अभी अमने उपर जाना है और तकरीबन आदा गंटाक साफर और बाकी है मेरे ख्या माशालाह क्या वियू है यह द्रह जल्म नजर आ रहा है यहां से बैता हुआ द्रह जल्म है और यह कितना गुपसुरत अलाका है यह बाकी हम पोग चुकी है इस्रार अमिन मिर्जा साहब अकस जबार साहब शामीर और हारे सदील और मैं सन्य आपने चल गोजे निकले हैं सन्य चल चल कावचल गोजे निकल सन्य चल जो आज कुझ निगल सन्य देखे जी आम पोँच चकी है तिला जोगिया में यह तरीख ही जगा है इस वड़ा है इस वाकत आम तरिशेर बंदन का एक बग चुका ए और काफी सपरत आ करके तकरीबन, 32 двеti bae' , तकरीबन 200 वोट कहा है सब सब्सक्तार। अंदर का मंदर है? ईटला जोगियाह के बहुती खुबज़ूरत मंदर है देखें ही यहाँ पर बनने हुए जग तकरीबन अम इस वाकद ! इक हुजरत मंदर है, देखें यहां पर बनी हुए हैं, जगे तकरीब रहे हैं इस वक्त 32-100 फुट की हाइट पारे मजूद हैं, और बाकी भी आ रहे हैं, यह इसमें नक्षण नगार भी बने हुए हैं, वाँ, क्या हुजरत मंदर हैं, गराफिये, नादरीन, क्या नक्षण नगार हैं, जबरदस्त, बेहतरीन, यहां पर कहते हैं कि जोगी रहते थे, जो कि यहां पर पूजा करते थे, यहां पुजारी थे, पता नहीं अब क्या वज़ा है इसकी, इस बारे में, यह सोटा सा किला है, यह टिला है, जबरदस्त जी, माशाळला, बड़ा खुबसूरत व्यूए है, जबरदस्त जी, माशाळला, जेनाब बहुत ही खुबसूरत मनजर है, यह सबक्ता हम तिला जोगिया में पहुंच चुके हैं, और अभी, रेस्ट हो उसकी जानब बाट रहे हैं, और यह बहुत ही यह जिनाब टिला जोगिया जो टूररिजम प्लेस है, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ, बहुत ही पुर्सकून एरिया, और यहां पर चीर के द्रख्त भी लगे हुए है, आप दे सकते हैं, बहुत ही कदीमी जगा है यह और पहुरी बहुत ही मुशूर जगा है, जेलम की स जाट से रुतास से आते हुए, दीना की जानब पहले आई थे रुतास की तरफ आते हुए, यह रस्ता आता है, और दूसरा रस्ता जो हम आई है, वो आई है पैदल, यानि बेट, जो गौँँ है नीचे, वहां से हम चल कर रह उपर आई हैं, यह तकरीबन हमें दो गंटे स लग चुका है इस वक्त, लेकिन मज़ा आया है चलने का काफी, एक तकावड तो हो चुकी है, लेकिन खुशी भी है, कि हमने मुश्कल सपर तकरीबन दो गटे का पैदल काट ली है, और बहुत मज़ा आया है, और हम इस वक्त रहस्तोस में, जो अपने तिला जोगी है, वह ये सिक दोर का एक कदीमी तलाब बनना हुए है, ये पत्थरों से बनना हुए है और अब तक काइम है, और इसमें इस वक्त पानी तो नहीं है, लेकिन ये एक कदीमी शाहकार है, जो यहाँ पर इस वक्त भी मजूद है, और आप लोग देख सकते हैं इस वीडियो में, ये क ये जनाब इला जोगियां का जो इंटरस पार्ट है, यहां से अंदर दाखल होते हैं, ये सैड़ों पर भी लखावा इला जोगियां नैशनल पार्क, और ये चिला जोगियां की तरीख भी इसमें दर्ज है, इसकी तरीख भी यहां पर दर्ज है कितना खूबसूरत मन्ज़र है ये रेस्टो उसे चोटा सा और साथे आगे और भी लोग बहुत सारे आई हुए हैं यहां पर जो नज़वाई कर रहे हैं कुछ लोग गाने गा रहे हैं कुछ लोग खाना पका रहे हैं हर बंदा यहां पर खूब नजवाय कर रहा है आज यीद का तीसरा दिन है और बहुत ही खूबसूरत मनज़र है यहां पर बहुत ही खूबसूरत मनज़र यहां का यहां पर लोग काफी नजवाय कर रहे हैं और मज़े ले रहे हैं क्या जीट का आफिरी दिन है तीसरा दिन वो लोग साथ में यहां पर खाने भी पका रहे हैं और इंज्वाइबी कर रहे हैं यह सरफ साब नियाग लगा दिये और गोश्पके का जो हमने इसके बाद जिनाब हाथ साफ करने हैं उस पर सबने इस वाकत हम सब ठक चुके हैं शेक साब जिनाब कटिंग लगे हुए हैं और हमें गोश्पलाक पका कर खलाएंगे जिनाब लकड़ियों की लकड़िया और मजी लाने के लिए दे रहे हैं यहां पर जब अलो जी कोकिंग स्टार्ट हो चुकी है और उसके बाद खाने पर आद साफ करेंगे यह सारी अवाम हमारे साथ आजाई विए हैं माशाला जी गोश्प तकरीबन अदा तकरीबन त्यार हो चुका है यह शेख उसामा साब हैं आज हमारे जो सफर के साथ ही भी हैं कुक भी हैं और शेवबेक सदीक जो एड़वोकेट साब हैं उनके गोश्प रेड़ी हो चुका है माशाला जिजाक अल्ला जिनाब वाजीवा अभी रख रहे हैं यह हम पर माशाला जिनाब आप सारे खाने पर आद साफ करेंगे माशाला जी मुहमद कहफ साब या चुके हैं सारे मारे साथ जब रखा मोशे चुके अवाम की साब रखाया जारी है कहाने के बाद आवाम की की आहलत है माशाला जा उनके बाद में झालत माशालाजया कहने के बाद के मनादर हम रेस करना चाहारी है जैसे माशाला जी ऐसी बात है जनाब ऐसी बात है यह जी जिनाब इस वक्त हम जो सबसे उंची जग़ा है तिला जोगिया में उसकी हाइट पर खड़े हैं और यहां से आप तसीर सुआबा और तसीर पिड़ दनिर खान देख सकते हैं बहुत ही खुबसूरत मनजर जनाब जोगियां जिससे तकरीबर हम साड़े चार अजार फिड़ की बलंदी पे हैं यह आप देख सकते हैं वह तीसो दसीदी सीदी है ना यह लास इसका मंदर बना हुआ है यह जी मलक आकब साब यह जी दानिश साब उसामा ठीक है शामीर अली और यह शेयक सदीक यह इनका कि टूरीज हमाई हुए हैं लोगों कैसा एक्सपिरियंस रहा है जी महमत कैफ आपका बहुत मज़े का अब खाना खाना है घर जाके बिलकुल नहीं खाना असलाम अलेकम जनाब मेरे खेल में तो यह वह जगह जहां पर रंज ने अपने कान फ्रवा कर कानों में बाली अडल लिवाई थी और काफी यह हाइड पर जगहा है इस वक्त जहां पर मैं खड़ा हूं और रंज ने इतली मसल की और रंजा जोगी बन गया जिनाब यहां से काफी तकावड के बाद हमारा टिला जोगियां से वापसी का सफर शुरू होता है और अब हम यहां से अब अपना औ और इसके साथ ही हमारी वीडियो का एंड होता है और नई वीडियो के लिए देखते हैं हमारा चैनल